Udaipur हत्याकांड को लेकर आरोप प्रत्यारोप की राजनीति शुरू हो गई है। जहां BJP ने कांग्रेस सरकार पर तुष्टिकरण का आरोप लगाया था, वहीं अब पलटवार करते हुए कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने BJP पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कन्हैया लाल के हत्यारे Riyaz अटारी के संबंध BJP नेताओं के साथ सामने आए हैं। Riyaz BJP के वरिष्ठ नेता Gulab Chand Kataria के अनेक कार्यक्रमों में शामिल होते थे। BJP नेता इरशाद चयनवाला और ताहिर ने सोशल मीडिया पर Riyaz अटारी को BJP कार्यकर्ता बताया है।
देखिए, ये देश का सवाल है, सिर्फ आरोप तक सीमित रखने की तो कोई सवाल ही नहीं उठता। माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के संज्ञान में यह तथ्य आए हैं। सरकार है वो सलाह मशविरा करके नियम कानून सम्मत कदम उठाएगी और आपको बहुत जल्दी उसकी जानकारी भी दी जाएगी। रही बात एनआईए की, तो हम यह सवाल उठा रहे हैं, अब तब नहीं उठाया था, तब स्वागत किया था अशोक गहलोत जी ने भी और उन्होंने कहा था कि मेरी पुलिस और मेरा प्रशासन एनआईए को पूरा समर्थन देगा, पूरा सहयोग देगा और हमने इस मंच से बैठकर एनआईए को सुपुर्द करने का स्वागत किया था। लेकिन ये नए तथ्यों के पश्चात एक बहुत बड़ा सवाल उठता है कि ये एनआईए का निर्णय केंद्र सरकार ने कुछ घंटों में ही लिया था, तो क्या इन तथ्यों को छिपाने के लिए लिया था? भूलिएगा मत जैनेन्द्र जी, ये वही Gulab Chand Kataria हैं जिनका सोहराबुद्दीन फेक एनकाउंटर में सीबीआई की चार्जशीट में भी जिक्र आया था। केंद्र सरकार से तो जांच की मांग नहीं कर रहे, हम केंद्र सरकार से जवाब की मांग कर रहे हैं। और रही बात जांच की, तो जैसा मैंने कहा, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के संज्ञान में ये नए तथ्य आए हैं।